आज आपके साथ 11 म्यूचुअल फंड की जो इक्विटी म्यूचुअल फंड की ऐसी स्कीम शेयर करने जा रहा हूं जो कि पिछले सात साल में यदि डेटा चेक करें तो 8 मार्च 2024 तक का अपडेटेड डेटा है, 20% से ज्यादा के CAGR से रिटर्न दे चुकी हैं। ये क्या है, Compounded एनुअल ग्रोथ रेट, यानी कि हर साल 20% से ज्यादा के रिटर्न दिए हैं। अब इसमें वो स्कीम भी है जो 20% के रिटर्न दिए हैं और उससे ऊपर अब साइड तक चलते हुए हम देखेंगे कि कौन सी स्कीम ने कितने रिटर्न दिए हैं। और फॉर एग्जाम्पल यदि आपने 5 लाख रुपए किसी भी स्कीम में Investment किए होते तो आज की डेट में उनकी वैल्यू क्या है। जो कैलकुलेशन ली गई है वो 8 मार्च 2024 के एनएवी के बेस पर ली गई है। तो वन बाई वन सारी स्कीम्स देखेंगे। और यहां पर ऐसा भी नहीं है कि केवल और केवल स्मॉल कैप फंड ऐसे हैं जिन्होंने कि 20% से ऊपर के रिटर्न दिए पिछले 7 सालों में, और 7 साल का टाइम फ्रेम बहुत ज्यादा लंबा भी नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज्यादा शॉर्ट टर्म पीरियड है ये। 7 साल का पीरियड भी देखो Investment करता है और सही अमाउंट है उसका लमसम का, तो ऐसे टाइम फ्रेम में लमसम से आप बहुत अच्छे पैसे बना सकते हो। और SIP का अमाउंट भी यदि आपका ठीक ठाक है और आपको अच्छे रिटर्न मिल जाते हैं तो something is always better than nothing, उस केस में भी आपके पैसे जुड़ जाएंगे। लेकिन जो मल्टीप्लीकेशन यानी कि पावर ऑफ कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलता है इन केस ऑफ SIP, जो हम मंथली SIP करते हैं, वो 10-15 साल से ऊपर जितना चलोगे उसमें आपको ज्यादा फायदा मिलेगा। ठीक है, तो लैपटॉप की स्क्रीन पर चलते हैं। ये डेटा मैंने आपको बता दिया, इक्विटी की स्कीम्स है, CAGR का रिटर्न जो कैलकुलेट किया है 20% से ऊपर। सबसे पहले वो स्कीम देखेंगे जिसने सबसे कम रिटर्न दिए हैं, यानी कि लिस्ट में नीचे है। उसके बाद बढ़ते हुए क्रम में चलेंगे। 8 मार्च 2024 को इसकी कैलकुलेशन की गई है और उदाहरण के लिए जो वैल्यू कंसिडर की है वो 5 लाख रुपए की है। यदि 5 लाख रुपए आपने Investment किया होता one time lump sum investment before 7 years. तो आगे डेटा समझने के लिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। यहां पर आपको दिखाई दे रहा है स्कीम, उसके नेक्स्ट है value of 1 lakh rupees in lakh. तो ये 1 लाख नहीं है, ये 5 लाख रुपीज से है जो 5 लाख रुपए Investment किए थे, और जो ब्रैकेट में ये लिखा हुआ है लाख, यानी कि उसकी वैल्यू अब कितनी हो गई है 7 साल में, और 7 Years CAGR, 7 साल में कितने जो है एनुअलाइज रिटर्न निकाल कर दिए हैं, कितनी ग्रोथ दी है बनाकर। ठीक है, तो सबसे पहली स्कीम को यहां पर हम देख लेते हैं। पहले नंबर पर आती है पराग पारेख फ्लेक्सी कैप। अब ये पहला नंबर कौन सा है, पायदान में सबसे नीचे जो 11 स्कीम है, यानी कि 11वें नंबर की स्कीम है। ठीक है, और एक फ्लेक्सी कैप से कोई फंड इस लिस्ट में आना जो 20% से CAGR से ऊपर ग्रो हो चुका है पिछले 7 साल में, वो बहुत अच्छी बात है। अब एक बात और क्लियर करना चाहूंगा, कुछ लोग जो नए हैं जिनको पता नहीं है कि 20% के रिटर्न उसने कैसे दिए हैं, ऐसा नहीं है कि 20% एवरी ईयर दिए हैं कि हाँ ठीक है स्टार्टिंग से पहले साल में, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें में हर साल 20% से ऊपर के रिटर्न दिए, ऐसा नहीं है। कभी 15% दिए होंगे, कभी 25% भी दिए होंगे, कभी 18% भी दिए होंगे। तो एवरेज निकल कर आया है मोर देन 20% पर ईयर जो एनुअल रेट निकल कर आया रिटर्न का। ठीक है, तो पराग पारेख फ्लेक्सी कैप 19.1 लाख यानी कि 19 लाख दस हजार रुपए बना दिए आपके जो है 5 लाख रुपए के, लगभग 4 गुना पैसे हो चुके हैं। रिटर्न दिए इसने CAGR 21.11%, 21.11% के बहुत शानदार रिटर्न है। 7 साल के पीरियड में बहुत अल्टीमेट रिटर्न है। यदि इतने रिटर्न मिलते हैं then you are lucky that you have chosen this type of mutual fund. ठीक है, अब चलते हैं सेकंड स्कीम।
यह है Bank of India ELSS fund, equity link saving scheme, जो कि टैक्स सेव करने के लिए हम लोग Investment करते हैं, जिनको टैक्स बचाना होता है। इसमें तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है, प्रत्येक एसआईपी आपकी तीन साल के लिए लॉक कर दी जाती है। यहां पर अब लमसम की बात कर रहे हैं तो जो तीन साल पहले किया होता, लमसम एक साथ आपने किया, वो तीन साल बाद आपकी यूनिट्स फ्री हो जाएंगी, तीन साल बाद उसको आप रिडीम कर सकते हो। तो इसने बना दिए बीस लाख पंद्रह हजार रुपए आपके पांच लाख रुपए के, 22.04% के CAGR से रिटर्न दिए हैं। अब देखते हैं तीसरे नंबर की scheme HDFC small cap fund, यहां पर बीस लाख इकतालीस हजार रुपए इसने बनाए हैं पिछले सात सालों में आपके पांच लाख रुपए के, और बाईस दशमलव छब्बीस, twenty two point two six percent के CAGR से इसने पिछले सात सालों में रिटर्न निकाल कर दिए हैं। बहुत कमाल के रिटर्न है। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर पर एसबीआई स्मॉल कैप। अब स्मॉल कैप क्या आ रहे हैं देखिए, आगे भी आपको और एक चीज और देखने को मिलेगी। ऐसा भी हो सकता है कि केवल और केवल एक एएमसी से आपको मोर देन टू थ्री फंड्स यहां पर देखने को मिले। अब ऐसा क्यों हो रहा है, उसके पीछे के क्या कारण है, उसको फर्दर स्टडी करने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट वीडियो उस पर भी शेयर करूंगा यदि आप लोग कमेंट करोगे, ठीक है। तो यहां पर एसबीआई स्मॉल कैप बीस लाख चौहत्तर हजार रुपए बना दिए आपके पांच लाख के in last seven years at the rate of twenty two point five four percent CAGR, ठीक है। नेक्स्ट स्कीम देखते हैं यहां पर एक्सिस स्मॉल कैप, ये तीसरी लगातार एक्सिस स्मॉल कैप है, दो पहले अलग कैटेगरी के फंड थे, तो इसने बनाए पांच लाख के बीस लाख तिरानवे हजार, twenty lakh ninety three thousand, और जी twenty two point seven zero percent के CAGR से इसने रिटर्न निकाल कर दिए, बहुत अच्छे रिटर्न है। नेक्स्ट स्कीम आपकी Nippon India small cap, Nippon, और देखिए यहां पर रिटर्न का गैप देखिए आप, twenty one point eleven eleven, फिर ट्वेंटी टू ऑलमोस्ट, फिर twenty two point two six percent, उसके बाद twenty two point five four percent, फिर twenty two point seven zero percent. तो बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं है। लेकिन अब एक्सिस के बाद जब निपोन आया, यहां पर आपको लगभग टू परसेंट का वेरिएशन देखने को मिल रहा है, जो गैप है in the last seven years CAGR return, ठीक है। तो निपोन इंडिया स्मॉल कैप ने बनाया आपके पांच लाख के तेईस लाख चालीस हजार, और यहां पर twenty four point six seven, चौबीस सड़सठ के जो है रिटर्न CAGR से निकाल कर दिए हैं, बहुत अच्छे रिटर्न है। नेक्स्ट स्कीम निपोन के बाद क्वांट फ्लेक्सी कैप, यानी कि क्वांट का स्मॉल कैप इसमें नहीं है, हो सकता है आगे आ जाए, देख लेते हैं। क्वांट फ्लेक्सी कैप का निपोन इंडिया स्मॉल कैप के बाद आना, यानी कि निपोन इंडिया स्मॉल कैप से बेहतर रिटर्न निकाल कर दिए हैं क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड ने इन लास्ट सेवन ईयर, यदि CAGR की बात करें। इसने बनाए तेईस लाख सतहत्तर हजार at the rate of twenty four point nine five percent CAGR, almost twenty five percent के CAGR से गिरा हुआ है क्वांट फ्लेक्सी कैप का फंड जो पिछले सात सालों में, ठीक है। नेक्स्ट स्कीम देखते हैं, again quant, quant active fund देखिए यहां पर तेईस लाख पिचासी हजार इसने बनाए हैं और जी पच्चीस दशमलव zero one, twenty five point zero one percent के रिटर्न निकाल कर दिए, बहुत अच्छे रिटर्न है, पच्चीस परसेंट के रिटर्न। नेक्स्ट स्कीम देखते हैं, लगातार क्वांट की दो, क्वांट की again third scheme in the list which is Quant mid cap fund. It has made twenty four lakhs ninety four thousand rupees, almost twenty-five lakh rupees from your five lakh rupees invested in Seven Years ago, ठीक है। और इसने रिटर्न दिए हैं 25.81% के, जो बहुत अच्छे रिटर्न है। ऑलमोस्ट 26% के रिटर्न देना किसी एक्टिव मतलब मिड कैप फंड के लिए कमाल के रिटर्न है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट स्कीम आपकी, यह है क्वांट ELSS fund. अब स्टार्टिंग में सेकंड नंबर की स्कीम जो थी वो बैंक ऑफ इंडिया की ELSS tax saver scheme थी, ठीक है। अब यहाँ पर क्वांट के लगातार 4 फंड आ चुके हैं। क्वांट की भी टैक्स सेवर स्कीम है ये, जिसने 25,61,000 बना दिए हैं आपके 5 लाख रुपए के। और ये बहुत ज़्यादा लंबा टाइम फ्रेम नहीं है, जो 7 साल का टाइम फ्रेम है, ठीक है। 7 साल पहले पीछे देखिए आप, 7 साल पहले आपने क्या किया था, क्या क्या चीज़ें खरीदी थी, कहाँ कहाँ आपने पैसे सेव किए थे, तब आपको रिमाइंड हो जाएगा कि हाँ इतने टाइम पहले यदि आपने पैसे इन्वेस्ट कर दिए होते, और आपके पास शायद इतने पैसे उस समय होंगे भी, इतने नहीं थे तो 1 लाख थे, 2 लाख थे, 3 लाख थे, जितने थे उतने आप Investment कर सकते हो, अभी भी कर सकते हो। तो क्वांट टैक्स सेवर ने 26.29% के 26.29% के CAGR से बहुत शानदार रिटर्न बनाकर दिए हैं। नेक्स्ट स्कीम देखते हैं, quant small cap fund, which is I think topping the list at the number of 11th। अभी नीचे का नंबर है लास्ट में, मतलब टॉप नंबर 1 स्कीम है quant small cap fund, which has made your 5 lakh rupees, actually it has converted your 5 lakh rupees into 26 lakh 4,000 rupees, 26 lakh रुपए 5 लाख से बना दिए हैं और एट द रेट ऑफ 26.59% के CAGR से ग्रो हुआ है। देखिए क्वांट के जो है ना यहाँ पर आ, 5 फंड हैं स्कीम में, quant flexi, quant active, mid cap, ELSS and 5 fund जो है 11 में से केवल क्वांट की आ रहे हैं, जिनमें जिन 5 में से 4 schemes has given the return of more than 25%, ठीक है। और एक तो 26.59% स्मॉल कैप ने दिए, ऑलमोस्ट 26.5% के रिटर्न इससे ऊपर के भी दिए हैं। तो देखिए कितने कमाल की स्कीम है, मतलब म्यूचुअल फंड आपको वाइजली सेलेक्ट करके और उसमें कंटिन्यूअसली इन्वेस्टेड रहने की जरूरत है। और ये लमसम Investment की कैलकुलेशन की बात इसलिए की है यहाँ पर, बहुत लोग पूछते हैं कि लमसम कब करें, कौन सी स्कीम में करें, ये आप पर डिपेंड करता है। मैं बहुत सारी वीडियोज आपके साथ साझा कर चुका हूं। अब कुछ लोगों के ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं कि बस उन पर रिप्लाई करना भी उचित नहीं लगता, कि शायद उनको खुद से सीखना पड़ेगा अभी। तो कोशिश करते रहिए, सब कुछ सीख लोगे आप, everything is easy to learn. यदि आप कोशिश करोगे तो हर कोई सीख लेगा, हर कोई मार्केट से Investment करके पैसा भी बना लेगा। गलतियां होंगी, गलतियों से डरिए नहीं, बशर्ते कोशिश कीजिए कि बाकी लोगों से सीखने की कोशिश कीजिए। यदि मेरी कुछ बात अच्छी लगती है वहां से ऑब्जर्व करो, जो अच्छी लगती है उनको रखो, नहीं तो दूसरे कान से निकाल दो बाकी की, ठीक है, अपने काम की रखो। बाकी आप अपने विवेक से काम लीजिए, जो आपको उचित लगता है वैसे। और म्यूचुअल फंड्स का जो नाम यदि बोलोगे कि हाँ कौन से फंड्स में निवेश करें, अभी इनमें से कौन से करें आगे, तो ये सब क्वेश्चन आप पर डिपेंड करता है, आपको इनके जवाब ढूंढने हैं कि आपको कौन सी कैटेगरी में Investment करना है, आपकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटीज कैसी हैं। And number of videos I have uploaded on my channel. Daily एक वीडियो आप शाम को जो है 8 बजे आती है और कुछ ना कुछ मैं नया उसमें आपको अच्छा सिखाने के लिए कोशिश करता हूं। अब कुछ लोगों को तो केवल वो चाहिए कि हाँ ठीक है, एक कोई स्टॉक से म्यूचुअल फंड ऐसा बता दें कि अल्टीमेट बहुत शानदार रिटर्न दे दिए, बन गए, सब कुछ अच्छा ही अच्छा है। कुछ अगर लीक से हटकर सिखाने की कोशिश करता हूं ना, बहुत मैक्सिमम लोग अप्रिशिएट करते हैं, तो मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल्स जो है ना उनको ही मैं कंसिडर करके वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। एक दो कमेंट इस प्रकार के आ भी रहे हैं, वो उनकी बुद्धि के लेवल का वहां पर बताता है कि हाँ ठीक है, कौन सी अभी स्टेज पर हैं ये लोग, तो कोई दिक्कत नहीं है। जिनको सीखना है वो भी समझ जाएंगे एक दिन देख देख कर, जब ऐसा रहेगा कंटिन्यू। तो मुझे उम्मीद है कि शायद आप भी इन किसी फंड में से निवेशित होंगे और आपको भी अच्छे रिटर्न बनाकर दे दिए। और ये डायरेक्ट फंड के जो है रिटर्न है यहाँ पर, जो मैंने आपको ये CAGR बताया ना, और जो वैल्यू कंपाउंड हुई है, ये डायरेक्ट फंड के रिटर्न है। और 5 लाख रुपए Investment किए थे 7 साल पहले, 8 मार्च को हमने मंथली विड्रॉल कर लिया है, कैलकुलेशन देखी, तब इतनी वैल्यू 5 लाख रुपए की बनी है। यदि कम से कम जो लिस्ट में सबसे नीचे है वो पराग पारिख फ्लेक्सी कैप 21.11% के रिटर्न है, 19,10,000 बना दिए, क्या कम बनाए हैं, 5 लाख के 19 लाख ऑलमोस्ट, यानी कि उसमें 14 लाख रुपए ऐड हो गए, 4 गुना वैसे वैल्यू हो चुकी है लगभग। और जो टॉप है 26 लाख रुपए बन गया भाई, 5 पंजे 25, यानी कि 5 गुना से भी ज्यादा वैल्यू कंपाउंड हो चुकी है, including your invested money of 5 lakh rupees, ठीक है। चलिए आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए राम राम, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।